और दोस्तों जीके संसार में आप सभी का स्वागत है आज हम सब इतिहास की अंतरगत विजय नगर समराजी को देखने वाले हैं और इसकी अंतरगत उन सभी महत्मुल परस्णों को हम यहाँ पर कवर करेंगे जो की विभीन परिछाओं में आ चुके हैं और आपकी आने वाले समराज की जो स्थापना है मुहमग में तुगलक के सासनकाल की अवस्था के दौरान ही हुई थी इसी को आप नोट कर लेंगे बिजय नगर समराज की स्थापना 1336 इसवी में हरियर और बुका ने किया था और हरियर और बुका जो थे दोनों भाई थे और ये संगम के संत माधो विद्यारन और उनके विख्यात अनुज वेदों के ठीकाकार सायना चार से प्रेड़ना और साहयता मिली थी वहीं अगर हम बात करें विजय नगर की राजधानिया तो आने गोंडी विजय नगर बेनुगंडा और चंद्रगरी राजधानिया हुआ करती थी अग जो कि हरियर और बुका दो भाईयों ने मिलकर स्थापना किया था विजय नगर समराजी का उसका वर्तमान नाम जो हमपी है यह स्तिनावती है दो चीज़ों आपको दिखने को मिल सकती है अब हम बात करते हैं संगम मुवंस की जो कि 1336 से 1485 वी तक सासन किया ठीक है तो संग मुवंस का जो नाम है वह विजय नगर का संस्थापक हरियर तथा बुका की जो पीता थे संगम उनके नाम पर पड़ा था ठीक है और हरियर प्रथम विजय नगर का संस्थापक था और इसने अपनी राजधानी जो है अने गोंडी बनाई थी बाद में अपनी राजधानी क किया ठीक है कि हरिर परतम का उतराधिकारी कौन था उनका भाई बुक्का प्रतम सासक बना ठीक हरिड प्रतम का उतराधिकारी कौन था उसका भाई बुक्का प्रत्रम और यह 1336 शेवों से ही संजीष चासक की रूप में सा happier हैं कि वुक्का प्रतमने 1374 frightened में चीन को एक दुध्मंडल भेजा था, अगर आप से पुछा जाये, बुगका अप्रत्व है ने चीन को एक दुध्मंडल भेजा था, कब भेजा था, 374 में ठीक है? अब देखिए कुछ और प्रश्चन है, हरियर द्वीतिये ने महा धिराज तर्था तथा राज परमेस्वर की उपाधी धारन की थी याद रखना है आपको कि हरियर द्वितिये ने महराजा धिराज और राज परमेस्वर की उपाधी धारन की थी हरियर द्वितिये ने कनारा, मैसूर, तिरुचापल्ली, काची और चिंगलपट आधी परदिसों पर अपना सब्सक्राइब को जो विजय नगर समला थे था बहमनी सल्टानेत की संगर्च की जड़ थी वह स्तगत करने का पर्यत्न किया था देवराय प्रथम जो कि 146 से 1422 तक सासन किया इसके काल में बहमनी राजिस से कई यूद्ध हुए प्रंतुहार का सामना करना पड़ा देवराय प्रथम ने तुंग भधा नदी पर बांध बनवाकर नहरे निकलवाई थी कौन देवराय प्रथम और किस नदी पे तुंग भधा नदी पे देवराय प्रथम के सासन काल में इतावली यात्री निकोला कोंटी ने बिजय नगर की यात्रा की थी अगर आपसे पूच तेल्गू कवी शिर नात रहते थे, ठीक है, हर विलासम और तेल्गू कवी सिर नात जो है, देवराय प्रतम के दर्बार में रहा करते थे, देवराय प्रतम ने अपनी सेना में मुसल्मानों को भर्ती करना सुरू किया था, बीर वीजय के बाद देवराय दिवतिये ने सासन ब्यवस्था का पूना संगठन किया और सेना को ठोस निव पर खड़ा किया और यह जो है इस वंस का महान सासक बना ठीक है वीर वीजय जो है उसके बाद देवराय दितिये ने सासन ब्रवस्था पर पूनस अंगठन किया और उसको इस तरह से बनाया अपनी सेना को ठोस नियू पर उसको खड़ा किया और उसके बाद अपनी जो वन्स है उसका महान सासा के तौर पर उबड़ा देवरादितियों को प्रजा ने इमाद दिव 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 देवराय द्वितिये ने अपनी सेना में बड़ी मात्रा में मुसल्मानों को भर्ती करना शुरू किया था। उसके सामन्त नर्सी ने पच्युक्त करके 1486 इस्वे में सिहासन बैठा था। नर्सी ने बहमनी सुतान तथा पुरीसा के राजा के विरूद यूद किया और खोई हुए अपने प्रांतों को पूना जीत लिया। सेना को सक्ति साली बनाने के लिए अरब वैपारियों को सलू नर्सी ने अधिक सधिक भोड़े आयात करने का परलोभन वप्रसाहन दिया था। नर्सी के बाद उसके दो पुत्र गदेवे बैठे किन्त हुए अत्यांत आयोग सिध्ध हुए यानि कि वो कारगर नहीं हुए वो सफल नहीं हो सके। इनके सासन काल में राज सक्ती समराज जी के सिनापती नर्सा नायके हाथों में रही। और 1505 जी में नर्सा नायके पुत्र वीर नर्सिंग ने सालू नरेस इमाडी नर्सिंग की हत्या करके सुए सियातन पर अधिकार कर लिया और विजयनगर समराज के तृतिये या फिर कहें तुलू राजवन्स की अस्थापना किया। तिसरा जो समराज आया विजयनगर का हो था तुलू ठीक है। पहला था आपका संगम वन्स दूसरा सलू वन्स और तिसरा आया तुलू वन्स तुलू वन्स जो है 505 से लिए 570 तक सासन किया। देखिए वीर नर्सी जो कि 505 से 509 तक तुलू वन्स के सासक भी रहें प्लस में राजवन्स की निव डाली ठीक है। और वीर नर्सी के बाद उनका छोटा भाई क्रिशन देव राय जो कि 505 से लिए 529 तक सासन किया वो सियासन पर बैठा। और बाबर ने अपनी आत्म कथा में क्रिसन देव राय को भीजन अगर का महानतम सासक का है। अगर आपसे पूछा जाए किस ने अपनी आत्म कथा में की ने वरी mightyısı कराजा गन्पती परताप रुदध को पराजित किया। ठीक है, कृष्ण देवराय ने 1513 इस्वी में उडिसा के राजा गुनपती रुद्र परताप को पराजित किया था, और 1514 इस्वी में उदैगिरी का किला हस्तगत कर लिया था, यानि की जीत लिया था, और उडिसा पर विजय प्राप्त करने के बाद, कृष्ण देवराय ने कृष्ण देवराय ने पृतगाली सासक अलबुककर के साथ मित्तता पुन समंध कायम किया और भटकल में उसे खीला बनाने की अनुमती थी, ठीक है, भटकल में खीला बनाने का अनुमती अलबुककर कौन दिया था, कृष्ण देवराय ने दिया था, कृष्ण देवराय न यूँ कहा जाता है या माना जाता है उसके दरवार में आठ महान विद्वान यों कवी रहते थे जिन्हें अश्ट दिगज कहा जाता था ठीक है क्रिसंदेव राय के दर्बार में आठ महान विद्वान और कवी जो रहा करते थे उन्हें अस्ट दिगज के तौर पे जाना जाता था क्रिसंदेव राय ने महान विद्या प्रेमी होने के कारण आंद्रभोज और अभिनो भोज ऐसी उपाधिया धारन की है अस्ट दिगज तेलगु कवियों में पेडाना राज कवी था ठीक है अस्ट दिगज तेलगु कवी जो थे उसमें पेडाना जो था राज कवी था क्रिसंदेव राय ने गोलकुंडा के राजा कोली कुतुपसा को यूद में पराजित किया था क्रिस्न देव राय ने गुलकुंडा का जो राजा था उसको पराजित किया था और क्रिस्न देव राय के सासनकाल में पुर्तगाली यात्री डोमिंगो पायस आया था अगर आप से पूछा यात्री डोमिंगो पायस जो है किसके सासनकाल के दोरान आया था तो क्रिस्न देव विजय नगर की निकट नागलापूर नामक नगर की रचना की नागलापूर याद रखेगा और कृष्ण देवराय जो है हजारा मंदीर और विट्टल स्वामी मंदीर का विनिर्वान कराया और आपको पता है कि परसित विट्टल स्वामी मंदीर है जिसमें 56 अस्तम संगितम स्वर निकालते हैं अगर पूछा जाए कि कृष्ण देव राय कौन से धर में आस्ता रखता था तो वैसनो धर कृष्ण देव राय का उत्राधिकारी उसका भाई अचुत्य राय हुआ इसने पंदर सो उनत्तिस से लेकर पंदर सो ब्यालिस तक सासन किया अचुत्य राय के सा प्रांत उसका भतिजा सदासी उस्यासन बैठा किन्तु राज की वास्तविक सक्ति उसके प्रसिद मंत्री राम राय के हाथों में रहे यानि कि सक्तियां जो थी ओ जो समाल रहा था बागड़ोर ओ मंत्री राम राय समाल रहा था बीजापूर अहम्मद नगर गोलकुंडा और बीदर भी इसमें सामिल था जिसमें कि सेनाओ ने विजानेगर प्राकरमन किया और 23 जिनवरी 1565 को ताली कोटा के यूद में उसे पराजित किया ठीक है गोलकुंडा और बरार के मद्दे प्रास्परिक सतुर्था के कारण बरार इसमें सामिल नहीं हुआ था राम राय ने विर्तापूर्वक यूद किया लेकिन वह पकड़ा गया और अहमद नगर के सुल्था ने स्वय अपने हाथों से उसका बद कर दिया था ताली कोटा का यूद कब हुआ था 1565 इसमें और इस समय विजान नगर का जो सासक था सदास्यू राय था ताली कोटा के यूद 1565 में हुआ था और उस वक्त विजान नगर का सासर जो था सदास्यू राय था एक और वन्स आता है अरावीडू वन्स अरावीडू वन्स जो है एराम राय के भाई तिरुमाल ने 1570 में सदास्यू को अधपस्त करके यानि की अपदस्त करके पत से हटा करके अरावीडू वन्स की नियू डाली थे ठीक है कब 1570 में तिरुमाल का उतरा अध्यकारी रंग द्वीटिये हुआ और रंग द्वीटिये के बाद उसका भाई वेंकट्डडवू तिये सिहासन पर बैठा और वेंकट्डवू तिये की चितरकाल बड़ी रूची थी उसे इरोपीय चितर बहुत पसंद थे और इसने दो जैसुईट चित्रकार अपनी सेवा में रखे थे, किसने वेंकर डूतिये ने, मैसूर राज के स्थापना 1612 में वार डियार ने किया था, अगर आप से पुछा जा मैसूर राज के स्थापना 1612 में किसके दोरा किया गया था, वार डियार के दोरा, और इस वन्स का अंतिम स्वतंतर सासक क रंग त्रितिये हुआ इसका अरावी डूवन्स का और से रंग पटनम बेदनूर, मदुरे, तैंजौर, आधी, अधिनस्त, नायक जो सामन्द थे उन्हें ने सुमय को सोतंदर कर लिया और इसके फलस्वरुप विजानेगर समराजी का अंत हो गया ठीक है इस तरह से विजान समराजी के राजनितिक, समाजिक और आर्थिक जीवन में भाग लेती थी बाल विवा समाज में समान रितिक के रूप में परचली था और समाज में दहज प्रथा उग रूप से भी परचली थी कब बिजयनेगर समराज के दौरान सती प्रत्था बिजयनेगर में बहुत पचली थी और ब्राहमन सुवर्चंदिता के लिए इसके लिए अनुमती देते थे सती प्रत्था बिजयनेगर में बहुत ही पचली था साथिसाथ ब्रामन जो थे सुवर्च चंद्रता से इसके लिए अनुमती देते थे और ब्रामनों को समाज में उच्छ स्थान प्राप था और साथिसाथ दास प्रथा का भी परचरन हुआ करता था बिजयनगर समराज के दोरान मद्यवर्ग में सेठी या चेटी नामक एक बड़ा सम्मू था जिनकी हाथों में अधिकांस बैपार केंद्री भूत हुआ करता था बिजयनगर समराज में उत्तर भारत से सबसे बड़ी संख्या में लोग आकर दक्षिन भारत में बस गए जिन्हें बढ़वा कहा जाता था बड़वा कहा जाता था और मनुषे के क्रे को वेस वर्ग कहा जाता था और मंद्रों में देवकुजा के लिए देवदास्या रखी जाती थी समाजिक जीवन में गनिकाएं का महत्पून जो था वो अस्थान हुआ करता था समाजिक जीवन में गनिकाओं का महत्पून अस्थान हुआ करता था विजयनेगर समराज में और समाज में पर्दा प्रथा परचलित नहीं थी, विध्वा इस्तरी से बिवाह करने वाले पूरुस जो होते थे, उकर्ष से मुक्त थे, ठीक है, अगर कोई विध्वा इस्तरी से बिवाह करता है पूरुस, तो उसे टैक्स नहीं देना होता था, टैक्स मुक्त होता था, त सत्रंज का प्रेमी था और सत्रंज का खेल उसे बहुत लोग प्रिये था इस सभी विजय नगर समराज से जुड़े हुए फैक्ट्स है ठीक है विजय नगर काल में उराज के अलपायू होने पर प्रति सासक न्युक्ति ही विजय नगर के पतन का एक कारण सिध्ध हुई मनुरंजन के छित्र में नाटक और ये चिगान बहुत लोग प्रिये हुआ करता था बिजय नगर में अंग्यार विवस्था का ग्रामीन पर्षासने महत्पोन योगदान था 12 सदसीय पर्षास की ये अधिकारियों का समो आयंगर विवस्था में कारे करता था आयंगर वनसार रुगत अधिकारी होते थे और अपने पद को बेच या गिर्वी रख सकते थे ठीक है पद को या तो बेच सकते थे या गिर्वी रख सकते थे ऐसा हुआ करता था सिस्ट नाम कर राजी की आय के पर मुक्सरोद था। जो आयखा पर मुक्सोड था। गन्दिय आय त्वस्वभाग को hm एठावने के तोरपर जाता था। ग्राम के कतीपे विसेश्ट लोगों को उनकी विसेश्ट सेवाओं के बदले में लगान जेमी दी जाती थे, जिसे की उबाली कहा जाता था यूद भूमि में असीम सौरे परतसंग करने पर यूद में अनुचित रूप से मिलित लोगों के परिवारों को जो भूमि दी जाती थे उसे रक्त कोड़ेगी कहा जाता था अगर कोई सैनिक है, यूद में गया और वो मिर्थ हो गया, मारा गया, तो उसके परिवार को भूमी दी जाती थी, उसे रक्त कोड़ेगी कहा जाता था। राजा सुनि धारण दर जो था, वो आय का एक वटा चो भाग हुआ करता था। परन्तों कुछ मामलों में यह एक वटा चार तक भी हुआ करता था। ब्रामनों और मंद्रियों पर अगर हम रेट देखे दर देखे तो एक वटा 20 भाग और एक वटा 30 भाग हुआ करती थी राजा के सहायता के लिए एक मंत्री मंदल होता था जिसमें समराजी के स्रिष्ट विद्वान हुआ करते थे और मंत्री परिष्ट जो होती थी उसकी अध्यक्स्ता सभानायक के द्वारा किया जाता था ठीक है राजा के सहायता के लिए एक मंत्री मंदल हुआ करता था बिजने कर समराजी में और क्रिसी कारे में लगे क्रिसक मजदूर को कुदी कहा जाता था, विजयनगर समराजी के दौरान क्रिसी कारे में लगे हुए जो किसान होते थे, क्रिसक जो मजदूर होते थे, उन्हें कुदी कहा जाता था, और सेना पती को पलाईगर या नायक कहा जाता था, अगर आप से निश्चि संख्या में सैन्टुकुरियां रहती थी ठीक है वैसे सैन अधिकारी जिनके अधीन निश्चि संख्या में सैन्टुकुरियां रहती थी उसे अमर नायक कहा जाता था अब देखिए अगर विजयनगर की हम परसासनी की कायों की बात करें घट्टे करम में तो प्रा गंगा देवी ने अपनी मदूर विजय कृती में अपने पती के विजय अभियानों का वर्नन किया है तो इस तरह से जो important one-lineers थे जो question के तौर पर आपको यहां पर दी गई है और विजयन अगर सम्दाइब से जूड़े